जय हिंद साथियों, आप सभी का स्वागत करता हूं आप सभी के अपने चैनल Target Selection में। साथियों, UP Police Constable के एग्जाम के लिए आज इस क्लास में आप 75 प्रश्न देखेंगे और ये 75 प्रश्न साथियों दो बार आप लोग देखेंगे। एक तो साथियों इस क्लास में आप देखेंगे पहली बार और दूसरी बार साथियों डायरेक्ट आप एग्जाम में देखेंगे। तो अगर आपने साथियों इस वीडियो में एंट्री ली है एग्जाम से पहले, तो इस वीडियो को एकदम घोल कर आपको पी जाना है। इन सभी के सभी प्रश्नों को आपको तैयार कर लेना है, अपने मनोमस्तिष्क में स्टोर कर लेना है, क्योंकि परीक्षा में आप साथियों यही प्रश्न देखेंगे। तो साथियों लगभग 20 मिनट में इस पूरी क्लास को खत्म कर देंगे। इन 75 प्रश्नों को आपको याद कराने की जिम्मेदारी मेरी रही। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, मैं आपको बता देता हूं। यहां पर साथियों 37 प्रश्न हिंदी के देखेंगे और 38 प्रश्न साथियों सामान्य ज्ञान के देखेंगे, उसमें यूपी जीके के भी प्रश्न होंगे। तो पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि संविधान का ऐसा कौन सा अनुच्छेद है कि जिसके अनुसार संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि देवनागरी है। तो किसकी बात चल रही है, कौन से अनुच्छेद की बात चल रही है, आपको ध्यान रखना है। अनुच्छेद 343 क्या कहता है कि साथियों संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि देवनागरी होगी। उसके बाद देखिए कि इनमें से कौन सा स्वर नहीं है। तो बचपन में साथियों आपने स्वर और व्यंजन पढ़े होंगे, तो स्वरों में आपने छोटा आ पढ़ा होगा, छोटा ऊ पढ़ा होगा, ए पढ़ा होगा, लेकिन बाकी अगर बात करें ये स्वर नहीं साथियों, ये व्यंजन है, इसलिए जिनका आंसर यहां पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि सिंगार साथियों अगर बात करें ये एक तद्भव शब्द है, इसका तत्सम रूप क्या होगा ये आपसे पूछा जा रहा है। तो यहां पर साथियों श्रृंगार कहां पर बिल्कुल सही लिखा हुआ है, तो मैं कह सकता हूं साथियों जैसे आपका ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है ना, ए बिल्कुल सही है। लेकिन अगर बात करें साथियों यहां पर भी मुझे कुछ दिक्कत लग रही है, श्रृंगार आपका इस प्रकार से लिखा जाता है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे सी श्रृंगार का अगर पूछा जाए तत्स-, तत्सम रूप क्या होगा, तो जो मैंने लिखा है साथियों वो इस क्वेश्चन का बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अब उसके बाद देखिए मक्खी साथियों एक तद्भव रूप है, इसका तत्सम रूप आपसे पूछा जा रहा है, तो इसको क्या कहते हैं साथियों, मक्षिका इसको कहा जाता है तत्सम में। आंसर आपका जाएगा डी के साथ। पांचवें नंबर का प्रश्न देखिए, शत्रु यानी कि दुश्मन, तो शत्रु का समानार्थी शब्द आपसे पूछा जा रहा है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों शत्रु को हम लोग अरि भी कहते हैं, इसलिए आंसर आपका जाएगा सी के साथ। और जिनका आंसर यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। विराट की अगर बात करें तो विराट का मतलब क्या होता है साथियों, बहुत बड़ा कह सकते हैं। तो विराट का विलोम क्या होगा, तो विराट का विलोम साथियों वृहद होगा तो नहीं, वृहत होगा तो नहीं, छोटापन होगा ये भी नहीं होगा साथियों, शुद्ध होगा, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अब उसके बाद देखिए साथियों स्पर्श का विलोम क्या होगा, क्या स्पर्श का विलोम क्या होगा, तो आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर डी आपका हो जाता है, यानी कि स्पर्श का विलोम होगा अस्पर्श, यानी कि बस साथियों आ लग गया है और ये विलोम बन गया है, आंसर आपका डी के साथ। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न देखिए, बताइए यमुना की बात चल रही है साथियों, यमुना एक नदी की बात चल रही है, तो यमुना का पर्यायवाची इसमें से कौन सा है, कालिंदनी है नहीं, भागीरथी भी नहीं है, यामिनी भी नहीं है। साथियों ये बहुत बार एग्जाम में प्रश्न आ चुका है कि यमुना का पर्यायवाची क्या होता है, तो कालिंदी होता है, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए अगर आपसे पूछ लिया जाए कि संस्कार शब्द में किस उपसर्ग का प्रयोग हुआ है, तो अगर बात करें साथियों संस्कार में किस शब्द का साथियों क्या है, किस शब्द के रूप में उपसर्ग आया है, ये जो सम है ना साथियों, सम, ये क्या है, ये उपसर्ग है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है ना। चलिए अब उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि रेलगाड़ी साथियों ये शब्द है, तो ये एक कैसा शब्द है, ये तद्भव शब्द है, ये विदेश शब्द है, या देश शब्द है, या संकर शब्द है। देखिए कोई भी एक ऐसा शब्द देखेंगे जिसमें अलग-अलग भाषाओं वाले शब्द आप देखेंगे रेलगाड़ी, तो वो हमेशा कैसा शब्द कहलाएगा साथियों, संकर शब्द कहलाएगा, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका डी के साथ। अब उसके बाद देखिए कि बुढ़ापा भी एक प्रकार का अभिशाप है, इस वाक्य में मोटे छपे शब्द की संज्ञा का भेद आपसे साथियों पूछा जा रहा है, यानी कि आपसे कुल मिला के पूछा जा रहा है कि बुढ़ापा साथियों कैसा शब्द है, कैसा शब्द है, ये जातिवाचक संज्ञा का शब्द है या व्यक्तिवाचक शब्द है, भाववाचक शब्द है, या क्या है। देखिए बुढ़ापा की अगर बात करें या जवानी की बात करें, इस सब में साथियों क्या एक भाव है, ठीक है, इसलिए ये कैसे शब्द हो जाएंगे, ये भाववाचक संज्ञा के हो जाएंगे। अगर बात करें आंसर आपका भी यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि जो अपने कर्तव्य का निश्चय ना कर सके, कुछ लोग ऐसे होते हैं कि वो निश्चय ही नहीं कर पाते हैं, अपने कर्तव्य का निश्चय ना करने वाले को क्या कहा जाता है, आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों कि कर्तव्य विमूढ़ कहा जाता है। शब्द आपको ध्यान रखना है, इस प्रश्न का उत्तर साथियों आपका सी हो जाएगा और ये आपके इस बार एग्जाम में ट्रेंड करेगा क्वेश्चन, इसलिए परीक्षा से पहले साथियों आप सभी लोगों को वो कंटेंट दिया जा रहा है जो एग्जाम में आपसे सीधे-सीधे पूछा जाएगा। तो बस आपको बहुत ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, जो आपको पढ़ाया जा रहा है उसको आपको तैयार कर लेना है और अपने मनोमस्तिष्क में स्टोर कर लेना है। और इसको तैयार करके एग्जाम हॉल में साथियों अगर आप एंट्री ले लेंगे ना, तो कोई दुनिया की ऐसी ताकत नहीं है कि UP Police Constable के एग्जाम को फतह कराने से आपको रोक दे। तो आंसर आपके अगर बात करें तेरहवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, इसमें कौन सा अलंकार है, तरनी तनुजा तट तमाल तरुवर बहुछाए। एक ऐसी पंक्ति दी जाए जिसमें शुरू का जो अक्षर है ना वो बिल्कुल सेम हो, जैसे कि ताता यहां पर आ रहा है तो वहां पर कौन सा अलंकार होगा, वहां पर साथियों अनुप्रास अलंकार होगा। आंसर आपका ए के साथ। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है, तो जब साथियों रौद्र होगा तो वहां पर गुस्सा तो जरूर होगा, यानी कि क्रोध तो जरूर होगा, इसलिए आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी, और जिनका आंसर यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। ये साथियों स्टार लगाकर अपने मनोमस्तिष्क में इस प्रश्न को स्टोर करेंगे। साथियों इस क्वेश्चन के राइट आंसर की जब हम बात करें कि हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है, तो हिंदी गद्य का जन्मदाता किसे माना जाता है, भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को माना जाता है। आंसर आपका जाएगा सी के साथ। पंच परमेश्वर ये एक कहानी है और इस कहानी के लेखक कौन है आपसे पूछा जा रहा है, तो मुंशी प्रेमचंद्र का नाम आप लोग ध्यान रखेंगे। क्यों? क्योंकि पंच परमेश्वर कहानी के लेखक कौन है साथियों, मुंशी प्रेमचंद्र हैं।
उसके बाद देखिए कि तोड़ता पत्थर ये एक कविता है और इस कविता की अगर बात करें इसके कवि कौन है आपसे पूछा जा रहा है, तो निराला जी साथियों इसके कवि हैं, इनका पूरा नाम है सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। ये किसकी अगर बात करें कविता है तोड़ती पत्थर, तो मैं आपको बता चुका हूं सूर्यकांत त्रिपाठी निराला जी की ये कविता है। उसके बाद देखिए साथियों दो वर्ण आपकी स्क्रीन पर आए हैं और आपसे पूछा जा रहा है कि ये दो वर्ण किसके अंतर्गत आते हैं, एक तो चा है और एक छा है, इसका उच्चारण स्थान साथियों किसमें है। तो अगर बात करें साथियों तालु के अंतर्गत ये आते हैं, आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, और जिनका आंसर यहां पर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। साथियों अगर बात करें इस यूट्यूब प्लेटफॉर्म के माध्यम से आपको वो क्लासेस दी जा रही हैं जो रियलिटी में आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। मेरा मानना है साथियों अगर चैनल आप सभी लोग अपनी परीक्षा तक के लिए सब्सक्राइब कर लेते, जब भी आपकी परीक्षा है अट्ठारह फरवरी को हो, जब भी हो आपकी परीक्षा, तो जो जो कंटेंट आपको यूपी पुलिस एग्जाम के लिए दिया जाता रहे एग्जाम तक, उसको आप लोग पढ़ लीजिए, अच्छे से प्रैक्टिस सेट सॉल्व कर लीजिए, सिलेक्शन आपका कहीं नहीं गया। यानी कि साठ हजार वैकेंसी में एक सीट आपकी निश्चित आपको करना है इस बार, क्योंकि वैकेंसी बहुत समय बाद आई है, लगभग चार पाँच साल बाद वैकेंसी आई है, तो एक बार एक सीट इस बार आपकी पक्की हो जाना चाहिए, क्योंकि अब नहीं पता साथियों इतनी बड़े लेवल पर वैकेंसी कब आए। ठीक है, यूपीएसआई की भी वैकेंसी आने वाली है, लेकिन मेरा मानना है साथियों एक अभी एक नोटिस आउट हुआ था तो उसमें मुझे ऐसा लगा कि यूपीएसआई का वहां पर जिक्र नहीं किया गया था, वहां पर बहत्तर हजार वैकेंसी का जिक्र किया गया था। ठीक है, तो हो सकता हो शायद यूपीएसआई की वैकेंसी ना आ पाए इस बार, तो इसलिए आप क्या करेंगे, यूपी कांस्टेबल के एग्जाम में एक सिलेक्शन अपना निश्चित करेंगे। बीसवें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। अगर बात करें कि निम्नलिखित विकल्पों में से शुद्ध वर्तनी वाले शब्द का आपको चयन करना, अगर आपसे कहा जाए कि उपर्युक्त कैसे लिखोगे तो कैसे आप लिखोगे, जैसे ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ ऐसे लिखोगे, तो जिनका आंसर यहां पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से एक की वर्तनी अशुद्ध, यानी कि किसकी वर्तनी आपको साथियों अशुद्ध लग रही है या आपसे पूछा जा रहा है, बताने की कोशिश कीजिए। देखिए मनीषा तो ऐसे ही लिखा जाता है, वेशभूषा भी ऐसे लिखा जाता है, शुश्रूषा भी ऐसे लिखा जाता है, लेकिन यहां पर जो लिखा हुआ है ना सब, ये शुश्रूषा लिखा हुआ, ये जो कि गलत है, अब गलत है और यही आपका आंसर है। उसके बाद देखिए शोकाकुल में कौन सा समास है, बताइए कौन सा समास है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो शोकाकुल में साथियों तत्पुरुष समास है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए अकाल पीड़ित में कौन सा समास है, आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। अकाल से पीड़ित, यहां पर भी कौन सा समास हो जाएगा साथियों, तत्पुरुष समास हो जाएगा। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए कि पीड़ित शब्द क्या है, ये क्या संज्ञा है या सर्वनाम है या साथियों विशेषण है या क्रिया विशेषण है। देखिए क्रिया विशेषण की जब हम बात करें तो क्रिया विशेषण तो जैसे कि मान लीजिए मोहन तेज तेज चलता है तो इसमें चलना क्या हो जाएगा, क्रिया हो जाएगा, चलना क्रिया हो जाएगा। और जो तेज तेज शब्द आया है या धीरे धीरे चलता, जो धीरे धीरे शब्द होते हैं, इस प्रकार के शब्द साथियों क्या कहलाए जाते हैं, क्रिया विशेषण कहलाए जाते हैं, ठीक है ना। अगर बात करें साथियों सर्वनाम क्या शब्द होते हैं, तो जो संज्ञा के स्थान पर आते हैं उनको सर्वनाम कहते हैं। संज्ञा की अगर बात आती है, संज्ञा क्या है, अगर किसी व्यक्ति का नाम है, किसी लड़के का नाम है, किसी लड़की का नाम है, किसी नदी का नाम है, किसी पहाड़ का नाम है, किसी शहर का नाम है, किसी देश का नाम है, तो ये सब संज्ञा होती हैं। तो ये तो संज्ञा भी नहीं है, ये सर्वनाम भी नहीं, ये साथियों क्या है, ये विशेषण है। अगर बात करें साथियों के मान लीजिए जैसे कि मैंने यहां पर साथियों लिख दिया, क्या लिख दिया, पीड़ित आदमी। मैंने यहां पर लिख दिया पीड़ित आदमी। अब ये आदमी की विशेषता किस शब्द के द्वारा बताई जा रही है, इस पीड़ित शब्द के द्वारा बताई जाती है। और जब किसी भी शब्द की विशेषता जिस शब्द के द्वारा बताई जाती है तो वो कैसा शब्द होता है साथियों, विशेषण शब्द वो होता है। ये आपको ध्यान रखना है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। और जिनका आंसर यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य आपको पहचानना है, बताइए। देखिए पेपर जैसे अगर बात करें हिंदी जैसे, हिंदी के मैं फुल गारंटी लेता हूं कि हिंदी के सेक्शन में साथियों अगर सैंतीस प्रश्न आते हैं तो सैंतीस बटा सैंतीस का स्कोर आपका कहीं नहीं गया। मेरा मानना है कि इसमें से अगर एक भी प्रश्न आपका गलत हो जाए रियल एग्जाम में तो इस चैनल होने का साथियों कोई फायदा नहीं है, कोई फायदा नहीं है इस चैनल का अगर एक प्रश्न भी आपका हिंदी के सेक्शन में गलत हो जाता है। तो जो भी आपको पढ़ाया जाए एग्जाम तक अगर आप पढ़ लेते हैं तो सैंतीस बटा सैंतीस का स्कोर आपका कहीं नहीं गया। और मैं GK GS की बात करूं साथियों, बहुत खींच के, बहुत खींच के अगर पच्चीस छब्बीस का भी स्कोर मैं आपके लिए ले पाया अड़तीस में से, तो मैं बहुत अपना, अपने आप को साथियों सौभाग्यशाली मानूंगा कि अगर पच्चीस, क्योंकि साथियों बीस प्लस लाना बहुत मुश्किल हो जाता है यूपीपी के पेपर में। तो कम से कम पच्चीस का टारगेट मैं आपको दे रहा हूं कि पच्चीस नंबर आपके बहुत आराम से साथियों आ जाना चाहिए। चलिए अगर बात करें साथियों कि निम्नलिखित में से अशुद्ध वाक्य इसमें से कौन सा है, तो वह अपना चश्मा भूल गया। अगर बात करें साथियों ये तो बिल्कुल सही लग रहा है। पिताजी ने मुझसे कहा कोई दिक्कत नहीं है, तुम तो अपना काम करो, ये गलत लग रहा है साथियों, ये सच्चे इंसान है, ये भी सही है। तो अगर बात करें इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो होगा यानी कि अशुद्ध वाक्य जो होगा वो ऑप्शन नंबर सी वाला होगा। अब नेक्स्ट नंबर का प्रश्न देखिए, आंसर आपकी स्क्रीन पर है, बताइए। चार ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर है, आंसर इसमें से क्या होगा बताइए। कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती, इसका मतलब क्या होता है साथियों? बुरे दिन हमेशा नहीं रहते, नहीं। छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं रहता, ये बिल्कुल साथियों सही हो जाएगा। यानी कि काठ की हांडी बार बार नहीं चढ़ती का मतलब क्या होता है, छल कपट का व्यवहार हमेशा नहीं चलता। आंसर आपका बी है तो बिल्कुल करेक्ट है। उसके बाद देखिए कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, इसका मतलब क्या होता है साथियों? खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे की अगर बात करें साथियों, आंसर की अगर बात करें तो कायरतापूर्ण व्यवहार करना तो मैं कहूंगा नहीं। किसी बात पर शर्मिंदा होकर विरोध करना, यानी कि किसी से कोई गलती हो गई हो और वो उस बात पर शर्मिंदा भी हो, लेकिन उसको क्रोध आ रहा हो तो क्या कहा जा सकता है कि खिसियानी बिल्ली खम्मा नोचे, आंसर आपका बी के साथ। उसके बाद देखिए कि आंख का अंधा गांठ का पूरा, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा साथियों बताइए। तो अंधा परंतु विवेकशील होना, मूर्ख धनी, अंधे के पास धन होना या आंखों का रोना। तो अगर बात करें साथियों मूर्ख धनी जो होता है ना उसको कहा जाता है कि आंख का तो अंधा है लेकिन गांठ का पूरा है, आंसर आपका बी के साथ। चलिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, बताइए कि मैला आंचल के लेखक साथियों कौन है। अगर आप लोग साथियों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन पर क्लिक कर लेंगे और हो सके तो साथियों प्यारे से कमेंट के माध्यम से बता देंगे कि क्लास आपको कैसी लगी। खैर कोई नहीं, तो मैला आंचल के लेखक आपसे पूछे जा रहे हैं, तो मैला आंचल के लेखक साथियों कौन है, नाम आपको इनका ध्यान रखना है, रचना बहुत इंपॉर्टेंट है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। फणीश्वर नाथ रेणु इस क्वेश्चन का बिल्कुल राइट आंसर है। उसके बाद देखिए साथियों हिंदी कौन सी भाषा का शब्द है, ये एग्जाम में आपसे पूछा जाएगा और इस क्वेश्चन को साथियों बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो गलत कर सकते हैं। आपको ध्यान रखना है कि हिंदी की जब हम बात करते हैं तो ये फारसी भाषा का शब्द है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न है कि निम्नलिखित में से ओष्ठ ध्वनि कौन सी है। तो ओष्ठ ध्वनि साथियों आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा, चार ऑप्शन आपको सामने दिए जाएंगे, लेकिन आपको याद रखना है कि फा जो होता है, फा ये साथियों ओष्ठ ध्वनि होता है, आंसर आपका डी के साथ। वॉवेल को हिंदी में क्या कहते हैं साथियों, जैसे कि वर्तनी की अगर बात करें इसको इंग्लिश में स्पेलिंग कहा जाता है। वॉवेल को हिंदी में क्या कहा जाता है, तो वॉवेल को साथियों हिंदी में क्या कहा जाता है, स्वर कहा जाता है, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका सी के साथ जाएगा। निम्नलिखित में से शुद्ध वर्तनी वाला शब्द कौन सा है बताइए। अगर मैं आपसे कहूं कि अंत्याक्षरी आप लिखकर दिखाइए तो आप कैसे लिखेंगे अंत्याक्षरी, ऐसे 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 या ऐसे। तो मैं हूंगा साथियों तो मैं तो ऐसे लिखूंगा, अंत्याक्षरी होता है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। भाई बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। अभिशाप शब्द में उपसर्ग साथियों क्या होगा, या आपसे पूछा जा रहा है, तो अभिशाप की जब हम संधि विच्छेद करते हैं ना तो क्या-क्या शब्द निकलते हैं साथियों, अभि धन शाप निकलता है। तो अगर उपसर्ग की बात करें तो अभि हो जाएगा, और अभि कौन से ऑप्शन में लिखा है, तो ऑप्शन नंबर डी में लिखा हुआ है, तो जिनका आंसर यहां पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। सुत शब्द को स्त्रीवाचक बनाने के लिए किस प्रत्यय का प्रयोग करेंगे, तो सुत साथियों यहाँ पर क्या है, ये साथियों एक पुल्लिंग शब्द है। अगर इसका साथियों स्त्रीवाचक शब्द बनाना हो तो उसमें साथियों बड़ा आ लगा देंगे, क्या लगा देंगे यहाँ पर, बड़ा आ होना चाहिए। तो इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर डी के साथ जाएगा। तो कैसा शब्द साथियों बन जाएगा, सुता शब्द बन जाएगा। और सुता कैसा शब्द होता है, स्त्रीवाचक शब्द होता है, ये आपको ध्यान रखना है। उसके बाद देखिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि लेखक शब्द के अंत में कौन सा प्रत्यय लगा हुआ है। तो लेखक की अगर बात करें, लेखक के अंत में साथियों देखिए इसकी संधि विच्छेद जब हम लोग करते हैं ना तो लेखक का संधि विच्छेद क्या हो जाता है, लेख धन अक हो जाता है। तो इसका प्रत्यय साथियों क्या बनेगा, यही तो बनेगा अक, इसलिए आंसर की अगर बात करें ऑप्शन नंबर डी आपका राइट आंसर है। उसके बाद देखिए ससुर का तत्सम साथियों क्या होगा, ये कई बार आपके एग्जाम में प्रश्न पूछा जा चुका है। तो अगर बात करें साथियों इस प्रश्न के राइट आंसर की तो शवसुर आपको ध्यान रखना है, और शवसुर कहां पर लिखा है तो ये तो ऑप्शन नंबर सी में लिखा हुआ है, इसलिए जिनका आंसर यहां पर सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। इनमें से तत्सम शब्द साथियों कौन सा है बताइए। तो तत्सम शब्द की साथियों यहां पर अगर हम लोग बात करते हैं तो आपको ध्यान रखना है कि पद की अगर बात करें ना तो पद आपका एक तत्सम शब्द है, बाकी सारे कैसे शब्द है, बाकी सारे तद्भव शब्द हैं, इसलिए जिनका आंसर यहां पर डी है तो बिल्कुल करेक्ट है। चलिए अब यहां पर साथियों हम लोग देख लेते हैं जीके के प्रश्न, यूपी जीके के प्रश्न और उसके अलावा स्टैटिक जीके के प्रश्न है। तो भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना साथियों कब की गई आपसे पूछा जाता है। अगर बात करें साथियों यहां पर कि बैंकों का बैंक किसे कहा जाता है तो भारतीय रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को, या आपको ध्यान रखना है केंद्रीय बैंक किसे कहा जाता है तो भी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को। लेकिन अगर आपसे पूछा जाए कि भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब की गई तो 1 अप्रैल 1935 को इसकी स्थापना की गई। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। अच्छा, उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो उत्तर प्रदेश के पहले लोकायुक्त साथियों कौन थे, तो इनका भी नाम आपको ध्यान रखना है, विशंबर दयाल इनका नाम था और ये साथियों उत्तर प्रदेश के पहले लोकायुक्त थे। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। सिमलीपाल वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है, ये आपसे अगर प्रश्न आपके एग्जाम में पूछ लिया जाए तो आपका आंसर क्या होना चाहिए, ओडिशा इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, यानी कि सिमलीपाल वन्यजीव अभ्यारण्य साथियों ओडिशा में स्थित है। भारत सेवक समाज की स्थापना जो है ना वो साथियों किसने की थी आपसे पूछा जा रहा है। तो अगर बात करें भारत सेवक समाज की स्थापना किसने की थी, गोपाल कृष्ण गोखले ने की थी, आप लोग ध्यान रखेंगे, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। चलिए अगर बात करें साथियों बैंकिंग क्षेत्र में शब्द है एटीएम। एटीएम की फुल फॉर्म साथियों आपसे पूछी जा रही होगी। पैसे आप लोगों ने बहुत निकाले होंगे एटीएम से, लेकिन आज आपको बताना है कि एटीएम की फुल फॉर्म क्या होती है। तो आप लोग ध्यान रखेंगे साथियों, ऑटोमेटिक टेलर मशीन होती है, आपको ध्यान रखना है, आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। चलिए नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि भारत में राष्ट्रीय आय यानी कि नेशनल इनकम की गणना कौन करता है बताइए। वित्त मंत्रालय, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन, नीति आयोग या भारतीय सांख्यिकी संस्थान। तो आपको यहां पर ध्यान ये रखना है कि केंद्रीय सांख्यिकी संगठन के द्वारा भारत में ही राष्ट्रीय आय की गणना की जाती है। उसके बाद देखिए कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय साथियों कहां पर स्थित है बताइए। तो ये क्वेश्चन साथियों एग्जाम में कई बार पूछा जा चुका है। तो नीदरलैंड के the Hague में अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय स्थित है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। तीसरा पानीपत का युद्ध साथियों कब लड़ा गया था ये आपसे पूछा जा रहा है, तो बताने की कोशिश कीजिए। अगर बात करें पानीपत का पहला युद्ध साथियों 1526 में, दूसरा आपका कब लड़ा गया था 1556 में, और तीसरा कब लड़ा गया था साथियों 1761 में। इसलिए आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा तो ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। उसके बाद देखिए कि विश्व के कुल क्षेत्रफल का कितने प्रतिशत भाग भारत के पास है। मान लीजिए पूरी दुनिया की अगर बात करें, पूरा विश्व अगर 100% है, क्या पूरा अगर 100% है तो उसमें अगर भारत की जब हम बात करते हैं तो भारत का कितना प्रतिशत क्षेत्रफल भारत के पास है आपसे पूछा जा रहा है, तो 2.42% भाग जो है वो भारत के पास है, आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। 48वें नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि विजयवाड़ा किस नदी के किनारे पर बसा है। तो ऐसी कौन सी नदी है साथियों जिस नदी के किनारे पर यह विजयवाड़ा शहर है? तो आपका आंसर यहां पर जाना चाहिए ऑप्शन नंबर ए के साथ, और जिनका आंसर यहां पर ए है तो बिल्कुल करेक्ट भाई, बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। भारत के किस राज्य की तटरेखा सबसे लंबी है आपसे पूछा जा रहा है साथियों, आंध्र प्रदेश की, केरल की, गुजरात की या तमिलनाडु की। तो आपको यहां पर ध्यान ये रखना है कि गुजरात एक ऐसा राज्य है जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है। अगर पूछा जाए ऐसा कौन सा देश है जिसकी तटरेखा सबसे लंबी है तो कनाडा आपका उत्तर होगा, लेकिन राज्य पूछा जाए तो गुजरात आपका उत्तर होगा। उसके बाद देखिए सवाना घास के मैदान साथियों ये कहां पर है बताइए, तो कहां पर है साथियों? अफ्रीका में है, आप लोग ध्यान रखेंगे अफ्रीका महाद्वीप में ही सवाना घास के मैदान पाए जाते हैं। एक पुस्तक है साथियों जो आपसे बहुत एग्जाम में पूछी जाती है, लाइफ डिवाइन। लाइफ डिवाइन ये एक पुस्तक है और इसके लेखक साथियों कौन है, तो इसके लेखक हैं अरविंद घोष, ये आप लोग ध्यान रखेंगे। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर बी के साथ। अब उसके बाद देखिए कि कांग्रेस ने किस एकमात्र गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया था। अगर बात करें साथियों तीन गोलमेज सम्मेलन होते हैं, एक तो 1930 में गोलमेज सम्मेलन होता है, दूसरा गोलमेज सम्मेलन साथियों 1931 में होता है और तीसरा साथियों 1932 में होता है। ये तीनों गोलमेज सम्मेलन कहां पर होते हैं, तो लंदन में आप होते हैं, ये आपको ध्यान रखना है। लेकिन अगर बात करें साथियों जो 1931 में गोलमेज सम्मेलन होता है, यानी कि दूसरा गोलमेज सम्मेलन होता है, इसमें साथियों कांग्रेस, आपको ध्यान रखना है, कांग्रेस ने किस एकमात्र गोलमेज सम्मेलन में भाग लिया, तो आपको ध्यान रखना है जो 1931 में हुआ था दूसरा गोलमेज सम्मेलन, इसमें भाग लिया था। आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। उसके बाद देखिए कि वायुमंडल में ओजोन गैस कहां पर पाई जाती है बताइए। चलिए तो वायुमंडल की अगर बात करें, देखिए मान लीजिए ये क्या है साथियों, ये पृथ्वी है। अब वायुमंडल कहां पर है, जो भी इसके चारों तरफ साथियों गैसेज है ना, ये सब क्या है, ये सारी की सारी, ये सारी वायुमंडल ही कहलाई जाती हैं। ठीक है, तो यहां पर साथियों ऐसे करके कुछ परतें हैं, एक परत, दो परत, तीन परत। सबसे पहली जो परत कहलाई जाएगी ना, ये क्षोभ मंडल कहलाई जाएगी। ठीक है, तो ऐसे ही साथियों एक परत है ऊपर कोई समताप मंडल, यहां पर ही साथियों ओजोन गैस पाई जाती है, ये आपको ध्यान रखना है। और समान ताप की अगर बात करें तो सम मतलब समान, ताप मतलब ताप, यानी कि समान ताप यहां पर रहता है यहाँ, इसलिए यहां पर आंधी, वर्षा, तूफान वगैरह ये सब कुछ नहीं आता है। अब नहीं आता है इसलिए यहां पर वायुयान उड़ाए जाते हैं। आपसे पूछा जाएगा कि वायुयान कौन से मंडल में उड़ाए जाते हैं, तो समताप मंडल में उड़ाए जाते हैं। आंसर आपका सी है तो बिल्कुल करेक्ट है। भारतीय भाषाओं के संरक्षण एवं विकास के लिए हिंदुस्तानी एकेडमी कहां पर स्थित है, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आपको ध्यान रखना है साथियों, इलाहाबाद यानी कि प्रयागराज में हिंदुस्तानी एकेडमी स्थित है, जो कि भारतीय भाषाओं के संरक्षण एवं विकास के लिए है। इस प्रकार जिनका आंसर यहां पर है ऑप्शन नंबर ए के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है।
उत्तर प्रदेश शासन के राजस्व विभाग में कितने अनुभाग हैं, आपसे पूछा जा रहा है, बताइए। देखिए यहाँ पर अगर आपसे प्रश्न ये पूछ लिया जाता कि उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं, क्या पूछा जाता, उत्तर प्रदेश में कितने मंडल हैं, तो आपको 18 बताना था। अगर आपसे ये पूछे कि उत्तर प्रदेश शासन के राजस्व विभाग में कितने अनुभाग हैं, तो आप लोग ध्यान रखेंगे 14 अनुभाग हैं, आप लोग ध्यान रखेंगे, आंसर आपका डी के साथ। उसके बाद देखिए कि भौतिकी के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार प्राप्त करने वाले पहले भारतीय कौन थे, तो इनका नाम क्या था साथियों, आपको ध्यान ये रखना है कि भौतिकी के क्षेत्र में इनको मिला था, तो इनका नाम था सी वी रमन। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। बहुत बढ़िया, वेरी गुड क्लास। चलिए निम्नलिखित में से कौन सी एक खरीफ की फसल नहीं है, तो अगर बात करें साथियों सरसों की जब हम बात करते हैं तो ये तो साथियों रबी की फसल है, खरीफ की फसल नहीं है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। उसके बाद देखिए कि राष्ट्रपति द्वारा जारी किए गए अध्यादेश की अधिकतम अवधि कितनी होती है, कितने महीने की होती है, तो आप लोग ध्यान रखेंगे राष्ट्रपति के द्वारा जो अध्यादेश साथियों जारी किया जाता है ये छह महीने तक का होता है, इसलिए आंसर आपका अगर है ऑप्शन नंबर सी के साथ तो बिल्कुल करेक्ट है। विश्व योग दिवस कब मनाया जाता है, यूपी पुलिस की अगर बात करें ना तो यूपी पुलिस के एग्जाम में साथियों एक दिवस जरूर आपसे पूछा जाता है, जो भी आपसे पूछ लिया जाए तो आपको ध्यान रखना है कि विश्व योग दिवस अगर आपसे पूछा जाए तो 21 जून आपको लगाना है आंसर वहां पर। उसके बाद देखिए किस हार्मोन के स्रावन से हृदय स्पंदन तथा रुधिर दाब बढ़ जाता है, तो उस हार्मोन की अगर बात करें उस हार्मोन का नाम है, आप लोग ध्यान रखेंगे एड्रीनेलिन। एड्रीनेलिन एक ऐसा हार्मोन होता है जिसके स्रावन से हृदय स्पंदन और रुधिर दाब को साथियों ये बढ़ जाता है। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। चलिए उसके बाद देखिए कि निम्नलिखित में से कौन सा अम्ल पेट के जीवाणुओं का नाश करता है, सल्फ्यूरिक अम्ल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल या एसिटिक अम्ल साथियों। तो HCl की अगर बात करें यानी कि हाइड्रोक्लोरिक अम्ल की बात करें तो ये साथियों क्या होता है, एक ऐसा अम्ल है, एक ऐसा एसिड है जो पेट के जीवाणुओं को खत्म करता है। आंसर आपका जाएगा बी के साथ। रिंग की अगर बात करें तो ये किस खेल से संबंधित है आपसे पूछा जा रहा है, तो मुक्केबाजी से यह संबंधित है। जो रिंग शब्द है, रिंग है ना, यह मुक्केबाजी से संबंधित है। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। चलिए उसके बाद देखिए कि मैटरनिटी बेनिफिट एक्ट 1961 के तहत महिलाओं को निम्न में से कौन सी सुविधा प्रदान की जाती है, तो कौन सी सुविधा प्रदान की जाती है, चिकित्सा की, प्रशिक्षण की या मातृत्व लाभ की। तो मैं कह सकता हूं साथियों मातृत्व लाभ की सुविधा को दिया जाता है, इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। इंटरनेट के माध्यम से बातों के दौरान अनचाही बातें क्या कहलाई जाती है, यानी कि इंटरनेट के माध्यम से किसी को भी साथियों बार बार मैसेज करना या बार बार किसी और चीज को भेजना जो वो ना चाह रहा हो, ना बातें करना चाह रहा हो, तब भी उसको भेजना, वो क्या कहलाया जाता है साथियों, स्पैम उसको कहा जाता है। इसलिए आंसर आपका जाएगा ए के साथ। निम्नलिखित में से कौन सा मामला मानव अधिकार के उल्लंघन से संबंधित है, तो कौन सा अधिकार साथियों, कौन सा मामला मानव अधिकार के उल्लंघन से संबंधित है, न्याय में देरी होना क्या इसको कहा जाता है मानव अधिकार में उल्लंघन, तो बिल्कुल साथियों। पुलिस अभिरक्षा में मृत्यु हो जाए अगर किसी को तो यह भी मानव अधिकार का उल्लंघन होगा।
अगर बात करें साथियों मानव तस्करी को भी कहा जाएगा, इसलिए आंसर आपका कुल मिला के जाएगा ऑप्शन नंबर डी के साथ। भारत में कागज मुद्रा कब प्रचलन में आई थी? 1861 में, 1890 में, 1920 में या साथियों 1999 में, 1919 में। तो अगर बात करें, आपको ध्यान यहां पर यह रखना है कि 1861 ईस्वी में भारत में कागज मुद्रा साथियों प्रचलन में आई थी, इसलिए राइट आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। अब उसके बाद देखिए कि सिंधु घाटी सभ्यता का जो हड़प्पा नगर है ना, ये किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो ये किस नदी के किनारे पर स्थित है, आप लोग ध्यान रखेंगे रावी नदी के किनारे पर स्थित है हड़प्पा नगर। आंसर आपका जाएगा ए के साथ। अब उसके बाद देखिए कि पूर्व से पश्चिम की ओर बहने वाली नदी निम्नलिखित में से कौन सी है? यानी कि नर्मदा नदी की जब हम बात करते हैं तो ये नदी साथियों पूर्व से पश्चिम की ओर बहती है, इसलिए राइट आंसर आपका किस ऑप्शन के साथ जाएगा? तो ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। अब उसके बाद देखिए साथियों, बढ़िया लेवल का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि ये खगोलीय एकक क्या है? ये सूर्य से पृथ्वी की न्यूनतम दूरी है, सूर्य से पृथ्वी तक की अधिकतम दूरी को कह सकते हैं खगोलीय एकक, या सूर्य की सतह से पृथ्वी के केंद्र तक की मध्य दूरी को कहते हैं, क्या कहते हैं, किसे कहते हैं, ये आपसे पूछा जा रहा है। तो आप लोग यहां पर याद रखेंगे कि सूर्य की सतह से पृथ्वी के केंद्र तक की मध्य दूरी को क्या कहा जाता है, खगोलीय एकक कहा जाता है। इसलिए आंसर आपका जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। हीमोफीलिया, हीमोफीलिया एक अनुवंशिक रोग है जिसका परिणाम क्या होता है साथियों? तो इसका परिणाम क्या होता है, रक्त का नहीं जमना, ये हम लोग कह सकते हैं, इसलिए आंसर आपका सी के साथ जाएगा। भारत की कौन सी पर्वत श्रृंखला सबसे प्राचीन है? तो अगर बात करें साथियों अरवत की, अरावली की अगर बात करें तो अरावली पर्वत श्रृंखला ये सबसे प्राचीन है, ये भी आप लोग ध्यान रखेंगे। जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य अग्रणी है? क्या पूछा जा रहा है कि जनसंख्या घनत्व की दृष्टि से भारत का कौन सा राज्य सबसे अग्रणी है, सबसे आगे है? तो बिहार आपका राइट आंसर हो जाता है। नेक्स्ट नंबर का प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है कि भारत का सर्वाधिक रेशम उत्पादक राज्य कौन सा है? यानी कि एक ऐसा राज्य जहां पर रेशम का सबसे ज्यादा उत्पादन किया जाता है। तो मैं कह सकता हूं साथियों कर्नाटक आपके इस प्रश्न का बिल्कुल सही जवाब हो जाता है। उसके बाद देखिए साथियों, आज की इस क्लास का अंतिम प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है। आपसे पूछा जा रहा है कि सौर मंडल का सबसे चमकीला ग्रह कौन सा है? तो पूरे सौर मंडल का सबसे चमकीले ग्रह की अगर बात करें तो शुक्र ग्रह है, ये आपको ध्यान रखना है। आंसर आपका इसलिए जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। तो यहां पर साथियों आपने देखे UP Police Constable के एग्जाम के लिए 75 प्रश्न, जिसमें से 38 प्रश्न आपने सामान्य ज्ञान के देखे और 37 प्रश्न आपने साथियों हिंदी में देखे, और ऐसे ही इतने इतने number question, number of question exam में आपसे पूछे जाएंगे, ठीक है ना। मैं साथियों आपके लिए 100 प्रश्नों की एक करंट अफेयर की क्लास लेना लाने जा रहा हूं, बहुत जल्द आपके आएगी और का-, काम उस पर साथियों चल रहा है। वो मेरा मानना है साथियों, अगर वो 100 सवाल करंट अफेयर के आप पढ़कर चले जाते हैं एग्जाम में, तो जो भी आपके साथियों 7 से 8 प्रश्न आएंगे करंट अफेयर के ना, तो वो उन्हीं 100 प्रश्नों में से आएंगे और वो लगभग 7 से 8 महीनों का साथियों करंट अफेयर होगा।
और इतना ही आपसे करंट अफेयर पूछा जाएगा, इससे ज़्यादा नहीं पूछा जाएगा, ठीक है ना। तो साथियों एक वो क्लास है, इसलिए आप सभी लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो कहीं वो आपसे वीडियो मिस ना हो जाए, क्योंकि वीडियो अगर वो मिस हो जाती है तो आपका साथियों बहुत लॉस होने वाला है। करंट अफेयर को 100 क्वेश्चन में समा देंगे साथियों, पूरी 6 से 7 महीने की करंट अफेयर, 7 से 8 महीने की। उसके अलावा साथियों आपके लिए कुछ क्लासेस मैंने बनाई है UP Police Constable के लिए, अगर आप चाहते हैं तो उनको भी आप लोग वॉच करेंगे तो आपको बहुत फायदा उन क्लासेस से भी होगा अपने एग्जाम में। उसका लिंक मैंने साथियों डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से जाकर उन क्लासेस को आप वॉच कर सकते हो। सब कुछ निःशुल्क है, कुछ पेड नहीं है, सब कुछ फ्री आपको दिया जाएगा और फ्री में आपका सिलेक्शन करवाया जाएगा। तो साथियों अगर हो सके तो चैनल को आप सभी लोग सब्सक्राइब कर लेंगे जो लोग भी नए हैं, और वीडियो को लाइक कर देंगे और प्यारे से कमेंट के माध्यम से आप लोग बता देंगे कि क्लास आपको कैसी लग रही है, और हो सके तो आपने कम से कम 2 मित्रों को इस वीडियो को आप लोग शेयर अवश्य करेंगे। तो मिलते हैं हम सभी लोग आने वाली वीडियो में। जय हिंद साथियों।